Assalam walaikum friends, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी mutton khofta curry की रेसिपी। बहुत ही मज़ेदार और यम्मी रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो सबसे पहले हम एक मिक्सर जार लेंगे, इसमें एक बड़ी प्याज, पाँच से छः हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया और अगर आपके पास अदरक लहसुन पिसा हुआ है तो वो डाल दीजिए एक चम्मच। तो मेरे पास पिसा हुआ था तो मैं वो डाल दी। इसको हम पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। तो ये थोड़ा दरदरा है लेकिन हम इसमें खीमा डालेंगे। तो खीमा मैंने आधा किलो खीमा ली हूँ। तो ये डाल के इसको अच्छे से हम पीस लेंगे। तो आप दो बार करके पीस लीजिए। तो अब इसमें हम बाकी के पाउडर मसाले डाल देंगे। तो एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और गरम मसाला आधा चम्मच, नमक डालेंगे। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। अब इसमें हम डालेंगे बेसन। बेसन ये भुना हुआ बेसन है, आप इसकी जगह में भुना हुआ चना उसका भी पाउडर बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मैं सौ ग्राम यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसमें हम आधा चम्मच देसी घी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके हम रख देंगे। तब तक हम मसाला जो है वो तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमें चाहिए तो दो चम्मच के करीब हम सूखा नारियल लेंगे और दो बड़ी प्याज को हम तल के ले लेंगे और 200 ग्राम दही लेंगे। अगर आपके पास सूखा नारियल है तो आप वो इस्तेमाल कीजिए। ये मेरे पास रखा हुआ था पाउडर फॉर्म में तो मैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ। तो अब ये डाल देंगे। ये सब डालने के बाद इसको अच्छे से हम पीस लेंगे। तो मसाला जो है वो रेडी हो चुका है पीस के। अब हम इसके कोफ्ते तैयार कर लेते हैं। तो कोफ्ते बनाने के लिए हम इसको वापस से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाथों में जो है तेल लगा लेंगे और तेल लगा के इसके कोफ्ते बना लेंगे। तो कोफ्ता जो है आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह हम बाकी के भी कोफ्ते को जो है बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह बनाएंगे तो आपके कोफ्ते जो है बिल्कुल टूटेंगे नहीं। जब आप फ्राई करेंगे तभी भी नहीं टूटेंगे और जब आप ग्रेवी में डालेंगे तभी भी नहीं टूटेंगे। तो बहुत अच्छा ये khofta curry बनके तैयार हुआ है। आप लोग भी ज़रूर इसी तरह बनाइए। मैं बाकी के कोफ्ते रेडी कर लूँगी और पाउडर मसाले में जाएगा एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। और यहाँ पे जो हमने प्याज को फ्राई किए थे वही तेल में मैं कोफ्ते को भी फ्राई कर लूँगी।
तो जब एक साइड से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसकी साइड को चेंज करके दूसरी साइड से भी हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो हमें ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, बस हल्का सा फ्राई करके निकाल लेना है। तो जब दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। तो ये अभी अच्छे से फ्राई हो चुका है दोनों साइड से। अब इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे और बाकी के भी कोफ्ते को जो है इसी तरह हम फ्राई करके रख लेंगे। और सेम पैन में हम तीन टुकड़ा जो है दालचीनी का लेंगे, दो लौंग और चार छोटी इलायची डालेंगे और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको भून लेंगे। और अदरक लहसुन अच्छे से भून जाएगा तो इसमें हम सारे पाउडर मसाले डाल के दो से तीन मिनट के लिए हम इसको भून लेंगे। और अब इसमें डालेंगे जो हम मसाला पीस कर रेडी रखे थे, प्याज, खोपरा और दही, तो अब ये डाल देंगे। ये डालने के बाद इसको अच्छे से हम भून लेंगे और ये मिक्सर के जार में हम थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल देंगे। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें आलू डाल देंगे और इसको कवर कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए और इसको हम स्लो फ्लेम पे पकने के लिए रख देंगे ढक के। तब तक आलू भी अच्छे से गल जाएगा और मसाला भी जो है अच्छे से भुन जाएगा। तो पंद्रह बीस मिनट के बाद आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है और आलू भी अच्छे से गल गया है। और अब इसमें हम जो कोफ्ते फ्राई करके रखे थे वो डाल देंगे। वो डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे एक बार और दो से तीन मिनट के बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी मैंने यहाँ पे एक गिलास के करीब पानी इसमें डाली हूँ। आप अपने हिसाब से भी पानी डाल सकते हैं जितना आपको इसकी ग्रेवी रखना है। और उसके बाद हम इसको कवर करके दस मिनट तक हम इसको पका लेंगे और उसके ऊपर हम हरा धनिया से गार्निश कर देंगे और हमारा mutton khofta curry बनके बिल्कुल रेडी है। इसको एक बॉल में हम सर्व कर लेंगे और राइस या रोटी के साथ आप इसको एंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी mutton khofta curry की रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो की रेसिपी आपको सबसे पहले पहुँचे। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।